पोको के F6 डिवाइस के लिए यहाँ पे crdroid का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, जिसे यूज करते हुए हो चुके हैं दो से तीन दिन और क्या कुछ यहाँ पे देखने को मिलता है, परफॉर्मेंस, कस्टमाइजेशन और कुछ बग वगैरह, वो सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। बस ज़रूरत है आपको लास्ट तक वॉच करने की, ताकि आपको इससे रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन मिल सके। और ये में ही आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है और एक कॉमन बेसिक इशू जो कि आजकल सभी ए में देखने को मिल रहा है, वो स्टिल यहाँ पे भी अवेलेबल रहता है और वो क्या है इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करें सपोर्ट के लिए, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। हर crdroid की तरह यहाँ पे भी आपको जो डायलर दिया गया है वो है डिफरेंट है, जिसमें आपको कॉल रिकॉर्डिंग के बेनिफिट्स मिल जाते हैं, जो कि अच्छी बात है, और फुल स्क्रीन फोटो वगैरह सेट कर सकते हो। यहाँ पे सिस्टम डिफॉल्ट वाला आपको कैमरा मिलता है जो कि हाई प्रोएस में आता है, लाइका कैमरा का, तो ये यहाँ पे आपका प्रॉपर काम करता है, नो इशूज। BCR भी दिया गया है कॉल रिकॉर्डिंग के लिए, जिसकी आपको नीड नहीं पड़ने वाले, क्योंकि डायलर में ही बेनिफिट आपको मिलता है। डॉल्बी का भी ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, तो आपको आउटपुट वगैरह सही मिल जाता है, बट मैं आपको ऑडियो सुना रहता हूँ जैसा कि आप लोगों का डिमांड रहता है। तो चलिए ऑडियो प्ले करते हैं और सुनते हैं। तो आई होप कि आपको इसका आइडिया लग गया होगा ऑडियो के मामले में। ऑडियो पहले से थोड़ा सा बेटर आपको फील होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे ये सारी चीज़ें इंप्रूव करी गई है। अगर हम आते हैं अबाउट के सेशन पे, तो आपको देखने को मिलता है यहाँ पे एंड्रॉयड 15 poco f6 का, जो कि crdroid का 11.4 का वर्जन है, जहाँ पे आपको 5 अप्रैल का सिक्योरिटी पैच, यहाँ पे 1 फैब का वेंडर देखने को मिल जाता है, कर्नल वगैरह आप देख ही पा रहे हो, और 2 मई का यहाँ पे आपको बिल्ड डेट देखने को मिलता है, जो कि सबसे लेटेस्ट वर्जन है। वहीं पे सिस्टम के अंदर वही बेसिक से कॉमन से आपको फीचर्स मिल जाते हैं, सिस्टम नेविगेशन बार्स वगैरह के और सर्कल टू सर्च वगैरह, जो कि आपका प्रॉपर काम करता है। सिस्टम डायग्नोसिस वगैरह भी दिया गया है, जो कि आपका सही तरीके से वर्किंग रहता है। यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स ऐड किया गया है जो कि होना चाहिए था और अभी के टाइम पे आ चुका है, और ये हर एक Custom rom में होना चाहिए, स्पेशली poco f6 के डिवाइस के यूजर्स के लिए हेल्पफुल फीचर्स है, जो कि यहाँ पे टर्बो चार्जिंग का, जहाँ पे आप अपने पावर को कंट्रोल कर सकते हो कि कितना फास्ट या फिर कितना स्लो चार्जिंग होना चाहिए। और आपको कहीं जाना है बाहर और फ़ोन चार्जिंग फिर छोड़ के जाना है तो आप नॉर्मल चार्जिंग कर दो ताकि ये स्लो स्लो चार्ज होता रहे। आपको क्विक चार्जिंग करना है तो अपने हिसाब से यहाँ पे बढ़ा सकते हो, और ये काम करता है रियली में, क्योंकि मैंने चेक कर रखा है, तो आपको इसका बेनिफिट मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर्स आपको मिलता है। बाकी यहाँ पे थर्मल प्रोफाइल मिलता है, जो कि आप स्टिल देख सकते हो कि मैंने ऑफ कर रखा है, क्योंकि मैंने इसका यूज ही नहीं करा है, लेकिन स्टिल यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है बाकी रोम के कंपेरिजन में आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे चार्जिंग कंट्रोल वही आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें कोई चेंज नहीं है। यहाँ पे जो फीचर्स है आपने ऑलरेडी यूज कर रखा है। मोड्स का फीचर्स कॉमन हो चुका है अभी के टाइम पे। यहाँ पे नोटिफिकेशन कूल डाउन का भी फीचर्स कॉमन है, और crdroid में जो कस्टमाइजेशन शुरू से मिलते हैं वो सारे कस्टमाइजेशन आपको मिलते हैं। इसमें कुछ भी आपको नया देखने को नहीं मिलता है डिफरेंट सा, जो कि मैं कहूँ कि हाँ भाई इस बार थोड़ा अच्छा देखने को मिला, यानी काफ़ी डिफरेंट सा देखने को मिला।
कस्टमाइजेशन बहुत ज़्यादा है और सारे यूजफुल मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे आपको गेम टो we four add कर दिया गया है, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छी बात है। और बाकी अदर ऑप्शंस भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जो कि आप बेसिक डेली लाइफ में यूज में ला सकते हो। ये रहा, यहाँ पे आप इसका बेनिफिट ले पाओगे, जो कि देखो यहाँ पे रियल मी जैसे ही इसका पॉपअप आता है तो अपने हिसाब से जैसा कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पे करना है वो सारे कस्टमाइजेशन आप यहाँ पे जो कर सकते हो। बहुत कुछ दिया गया है जो कि आपके काफ़ी काम आने वाला है। लेकिन इसके अलावा बाकी अदर बेसिक चीज़ों के ऊपर नज़र डालते हैं, क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है, तो वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे सब कुछ सिमिलर है तो हर एक चीज़ को रिपीट करना कुछ खास अच्छी बात नहीं है। स्टार्ट करेंगे हम गैलरी से, जहाँ पे टेस्ट रिजल्ट वगैरह मैं दिखा दूँ। और यहाँ पे कुछ मैंने भाई यहाँ पे नया Xiaomi का एक फीचर्स आया है, उसका वीडियो मैंने आपको दिया है, जो कि Xiaomi Polaroid three D image art वगैरह है। तो आप चाहो इसे यूज करना तो उस वीडियो को देख लेना, उसके बाद आप इसे यूज कर पाओगे। तो स्टार्ट करते हैं टेस्ट रिजल्ट से। जैसे कि मैंने कहा डायलर में आपको बेनिफिट मिल जाता है, कॉलिंग वगैरह का, वो चीज़ यहाँ पे सही है। कैमरा वगैरह हमारा काम कर रहा है। बैटरी ड्रॉप की बात करें तो ये देख सकते हो यहाँ पे 84 के बाद मॉर्निंग में आता है 81, यानी फुल नाइट में यहाँ पे 3% का बैटरी ड्रॉप है, जहाँ पे सेवन आवर्स ट्वेंटी एट मिनट का स्टैंड बाई टाइमिंग है। अनटू स्कोर काफ़ी ज़्यादा सुपर है, क्योंकि इस टाइप का स्कोर बहुत कम ही देखने को मिलता है कहीं कहीं पे। उसके बाद यहाँ पे देखो अनटू स्कोर के अलावा सीपीयू जो कि चार लाख साठ हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख तिरासी हज़ार है, एटी सेवन का परसेंटेज है और ये भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। अनदर यहाँ पे आप देख सकते हो कि गीकबेंच अब तक का सबसे हाईएस्ट स्कोर है, क्योंकि जितना भी मैंने रोम रिव्यू किया ना इतना तो हाई मैंने नहीं देखा है। यहाँ पे रियली में काफ़ी ज़्यादा बेटर रिजल्ट निकल के आता है। लेकिन हाँ, आपको कूल डाउन कंट्रोल करना पड़ेगा अपने फ़ोन का। हीट होता है, वार्म होता है तो आपको स्कोर कम देखने को मिलेंगे, थ्रोटलिंग भी देखने को मिलेगा, तो इस चीज़ का आप ध्यान में जरूर रखना। तो मैं टॉप रिजल्ट यहाँ पे निकाल के दिखा रहा हूँ, तो एवरी टाइम हर एक सिचुएशन में टॉप रिजल्ट आपको नहीं मिलने वाला है, डिपेंड करता है आपके फ़ोन के हीटिंग वार्म वगैरह के ऊपर, तो ये चीज़ ध्यान रखना। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको जो डिवाइस सर्टिफाइड देखने को मिल जाता है और साथ साथ ये दोनों आपको पास मिलते हैं, तो बैंकिंग ऐप वगैरह में आपको दिक्कत नहीं आने वाला। और एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगा, इसे बार बार चेक मत करते रहना, अदरवाइज गूगल इसे डिटेक्ट करता है और बाद में फेल कर देता है, तो आपका भाई काम नहीं कर रहा। कैमरा वगैरह मैंने यूज किया, काफ़ी सही तरीके से काम करता है। गेमिंग का सेटिंग आपका नॉर्मल रहता है, लेकिन आप जैसे ही स्पूफ वाले सेटिंग्स वगैरह ऑन कर देते हो आपका एक्स्ट्रा सेटिंग अनलॉक हो जाता है, तो ये भी एडवांटेज आपको मिलता है। फोटो स्टोरेज अनलॉक है क्योंकि इसके सेटिंग आपको मिलते हैं। अनदर डे की बात करें बैटरी ड्रॉप की, तो 41 के बाद मॉर्निंग में आता है ये 38, तो यहाँ पे 3% का बैटरी ड्रॉप हुआ है फुल नाइट के अंदर। अगेन नेक्स्ट डे की बात करें, क्योंकि 2-3 दिन से मैं इसे यूज कर रहा हूँ, तो 33 के बाद मॉर्निंग में आता है यहाँ पे 31, तो इस बार यहाँ पे 2% का बैटरी ड्रॉप हुआ, यानी पहला था चार तीन परसेंट, दूसरा भी तीन परसेंट और तीसरा है जो हमारा 2% का है, यानी बैटरी थोड़ा सा स्लाइटली इंप्रूव यहाँ पे हुआ है। तो ये चीज़ मैं कहूँगा कि अच्छी बात है, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे काफ़ी हद तक सही देखने को मिल जाता है। इसके बाद मैंने यहाँ पे चार्जिंग पे डाला, जहाँ पे आप देख सकते हो 33 मिनट में जो 75% चार्ज हुआ है, जो कि इसका टर्बो मोड ऑन करने के बाद है। तो इस तरीके से आपको चार्जिंग स्पीड देखने को मिल जाता है आपके फ़ोन का। और आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारा जो बैटरी का स्क्रीनशॉट है वो 99 गया है, तो आपको पता है कि भाई 80 के बाद स्लो चार्जिंग थोड़ा सा हो जाता है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे मैं कहूँगा फास्ट चार्जिंग काफ़ी सही तरीके से काम करता है। और हाँ, एक एच डी आर प्रीव्यू का कुछ लोग कमेंट कर रहे थे कि इशू रहता है, वो चेक कर लेना, तो हाँ ये चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। और स्टिल बहुत सारे रोम के अंदर ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, जैसा कि यूजर्स ने कंप्लेन किया, मैंने चेक किया और वो चीज़ यहाँ पे मुझे नोटिस हुई।
फॉर एग्जांपल मैं किसी भी फोटो को यहाँ पे ओपन करता हूँ गूगल फोटो के अंदर और उसे अगर मैं एडिट करने आता हूँ तो इस तरीके से एच डी आर एक्टिवेट हो जाता है, जहाँ पे आप देख सकते हो ब्राइट हो गया है काफ़ी ज़्यादा। और रिसेंट पे लेके जाऊँगा तो पूरा टैब यहाँ पे ब्राइट रहता है और मैं इसे स्लाइड कर दूँ तो यहाँ पे भी है, लेकिन इधर आते ही फिर नॉर्मल हो जाता है। तो ये चीज़ यहाँ पे आपको जो गूगल फोटो के अंदर देखने को मिलता है, सम इंस्टा वीडियोज पे देखने को मिलेगा और कुछ यूट्यूब वीडियोज पे भी ये चीज़ देखने को मिलेगा जहाँ पे एच डी आर वाले वीडियो प्ले होते हैं। तो और स्टिल यहाँ पे आप देख सकते हो कि नॉर्मल आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, लेकिन अगर मैं यहाँ पे इसे प्ले कर देता हूँ एच डी आर का जैसे यहाँ पे ब्राइटनेस बूस्ट होगा उसके बाद ये प्रॉब्लम आपको बैक में भी देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपको नोटिस होने वाली है अभी के टाइम पे सभी पे, बट इसे अगर आप चाहो तो इग्नोर कर सकते हो, क्योंकि उसके बाद इस रोम में मुझे कोई और दिक्कत देखने को नहीं मिली। सब कुछ यहाँ पे काफ़ी सही तरीके से काम कर रहा है, कोई इशू नहीं आता। और रही बात डालना कैसे, तो वही साइड लोड मेथड आपको यूज करना है, जहाँ पे आपको इसका रोम डालना है, इसका निक गैप्स डालना है और फॉर्मेट एंड फ्लैश कर देना है। और रिकमेंडेड रहेगा कि आप क्लीन फ्लैश करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो बस आज के लिए इतना ही सा था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और लास्ट में मैं कर दूंगा इंस्टॉलेशन गाइड, तो उसे चेकआउट कर लेना ताकि आपको इसे इंस्टॉल करने में कोई भी दिक्कत यहाँ पे ना आए। और रोम रियली में काफ़ी सही जगह से काम करता है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे मिल जाता है। So thanks for watching, bye. Step बता रहा हूँ उसे ध्यान देना है और फॉलो करना है। पावर ऑफ करने के बाद power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपका फ़ोन है जो फास्ट बूट पे ऑन हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आ चुका। अब आपको अपने फ़ोन को पीसी से कनेक्ट करना है। अगर आपके पास पीसी नहीं है, आपके पास सिर्फ फ़ोन ही है, आप फ़ोन मेथड फॉलो करना चाहते हो तो मेरा फ़ोन वाला प्लेलिस्ट चेक कर लेना, जहाँ पे मैंने प्लेलिस्ट का नाम रख रखा है विदाउट पीसी फ्लैशिंग गाइड। तो उसे देख लेना, उसमें वीडियो मिल जाएगा विदाउट पीसी के फ्लैश करने का मेथड। उसे देख के सेम मेथड जो मैं बता रहा हूँ ना, वो आप अपने फ़ोन पे भी फॉलो कर पाओगे। अब जो भी इंपॉर्टेंट फाइल आपको बताई गई है वो सभी डाउनलोड करके अपने पीसी पे रख लेना है, या फिर आप फ़ोन से कर रहे हो तो फ़ोन में रख लेना है। और एक प्लेटफॉर्म टूल की जरूरत पड़ेगी पीसी पे, जिसे आपको डाउनलोड करके अनजिप करना है और इसी के अंदर सारी फाइलों को मूव कर लेना है जो भी रिक्वायर्ड फाइलें हैं। तो मैंने यहाँ पे मूव कर लिए कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी जो कि आपको बता सकूँ। अब यहाँ पे प्लेटफॉर्म टूल के अंदर टाइप करना है सी एम डी। यहाँ पे टाइप करती है विंडो आपका ओपन हो जाएगा, जिस पे आपको सबसे पहले चेक करना है कि आपका डिवाइस कनेक्टेड है नहीं, तो उसका कमांड टाइप करना है। वो डिवाइसेज इंटर जैसे करोगे यहाँ पे कोड नजर आ जाएगा, यानी कनेक्टेड है नहीं है तो आपको ड्राइवर अपडेट करने की जरूरत है। अब जरूरत है रिकवरी फ्लैश करने की। हमेशा सपोर्टेड रिकवरी ही यूज करना, अगर सेम रोम है तो उसी का रिकवरी ले लेना, नहीं मिल रहा है तो किसी और रोम का भी रिकवरी आप यूज कर सकते हो, बस हाँ काम करने से मतलब होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप किया कमांड डालने के बाद और इंटर पे क्लिक। यहाँ पे फ्लैश हो गया, कोई भी एरर नहीं आया। एरर आया तो आपको क्रॉस चेक करना चाहिए, मे बी रिकवरी का प्रॉब्लम है या फिर ड्राइवर का या फिर केबल का। अब यहाँ पे फ्लैश हो जाने के बाद नेक्स्ट कमांड डालेंगे फास्ट बूट रिबूट रिकवरी और इंटर पे क्लिक करेंगे, जिससे आपका फोन स्विच करेगा रिकवरी के मोड में। हमारा रिकवरी आ चुका, आपका डिफरेंट रोम रहेगा तो उसी के नाम से इसी लुक में डिफरेंट नाम का रिकवरी आपको नजर आएगा, लेकिन यूजर इंटरफेस काफी हद तक ऐसा ही होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करना होता है कि यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट करना है। अगर आपका टच काम करे तो टच का यूज करते हो आप फैक्ट्री रीसेट कर लेना, otherwise volume up and down और ओके बटन यानी पावर बटन का यूज करते हुए आप यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। हो जाने के बाद इंस्टॉल अपडेट पे आना है, ए डी बी साइड लोड पे आना है। यहाँ पे इस तरीके से लिखा हुआ जाएगा ए डी बी साइड लोड। ये सेम चीज़ आपको पीसी पे टाइप करना है। टाइप कर दिया। अब जो भी रोम आप फ्लैश कर रहे हो, जो भी सपोर्टेड है, उसे आपको यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है। अगर आपको रिक्वायर्ड किया गया है एफ डब्ल्यू फ्लैश करने के लिए तो सेम ये कमांड डालने के बाद आप है जो एफ डब्ल्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना, जो भी फाइलें हैं सबसे पहले डाल लेना, उसके बाद रोम को डालना। तो मैंने रोम डाल दिया क्योंकि एफ डब्ल्यू यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है। इंटर पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे फ्लैशिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा जो कि पाँच दस मिनट का टाइम लेगा। अगर यहाँ पे एरर आता है तो केबल को डिस्कनेक्ट करना, फ़ोन को फिर से रिबूट कर लेना और फिर से ट्राई करना, आपका फ्लैशिंग शुरू हो जाएगा। कंप्लीट फ्लैश हो जाने के बाद लास्ट में इस तरीके से एक ऑप्शन आपको देखने को मिल सकता है यस नो का, तो आपको यहाँ पे यस करना है, जिससे आपका रिकवरी का रिबूट होके है जो फिर से ऑन होगा। अगर आप किसी डिफरेंट रोम का रिकवरी यूज कर रहे हो तो यहाँ पे रिबूट के टाइम पर आपका रिकवरी चेंज हो सकता है, तो डोंट वरी, टेंशन मत लेना, चेंज हो रहा है तो होने देना है। और मे बी कुछ ऐसे रोम रहते हैं जैसे कि रिसेंटली मैंने यप रोम फ्लैश किया था, उसमें इसी टाइप का रिकवरी है लेकिन वो बहुत छोटा-छोटा लिखा हुआ रहता है, उसमें कई सारे ऑप्शन आते हैं, बट प्रोसेस सेम ही रहेगा साइड लोड वाला जो कि ए डी बी साइड लोड है, तो बस सेम फॉलो करते रहना। अब यहाँ पे मैंने ये फ्लैश कर लिया, इसमें ना ही मुझे निक गैप डालने की ज़रूरत है, ना ही एफ डब्ल्यू डालने की ज़रूरत है, तो मैं एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं डालूंगा। लेकिन आपको डालना है, एक्स्ट्रा चीज़ें रिक्वायर्ड की गई है तो क्या करना है, सिंपल से फिर से यहाँ पे इंस्टॉल ए डी बी पे आना है और कमांड आपको टाइप करना है पी सी पे, जो कि होगा आपका A D B side load space. अब जो जो फाइलें रिक्वायर्ड रहेगी, जैसे कि आपको यहाँ पे निक गैप्स रिक्वायर्ड है उसे हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे, या फिर कोई रूट करने की जरूरत है तो उसकी फाइलें आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो। कमांड ये सेम रहेगा, बस आपको वन बाई वन करके जो भी एक्स्ट्रा फाइलें हैं उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और फ्लैश करते जाना है वन बाई वन, जैसे कि अभी मैंने रोम को फ्लैश किया है। सब कुछ फाइनल हो जाने के बाद, कंप्लीट हो जाने के बाद आपको बैक है और एक बार फैक्ट्री रीसेट कर लेना है सेम इसी तरीके से, और यहाँ पे है जो आपको रिबूट कर लेना है सिस्टम। कुछ ही देर में आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा और आप यूज कर पाओगे ईजिली। तो ये गाइड मैंने इसलिए बनाया है ताकि हर एक इस टाइप के रोम के फ्लैशिंग गाइड में मैं ऐड कर सकूँ, क्योंकि आप लोग कहते हो कि लास्ट में फ्लैशिंग गाइड बता दिया करो, तो इसलिए मैं यहाँ पे ये शूट कर रहा हूँ ताकि हर एक वीडियो में ऐड कर सकूँ, आपको सेपरेट वीडियो जाके वॉच ना करना पड़े। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। कोई काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट वाला फ्लैशिंग गाइड रहेगा तो वो तो मैं आपको अलग से दे ही दूंगा, लेकिन सिमिलर टाइप का रहेगा तो सभी के अंदर मैं यही है जो वीडियो ऐड करने वाला हूँ। इसलिए आपको फाइल पे फोकस नहीं करना है, आपको प्रोसेस के ऊपर फो-, फोकस करना है, जो कि मैंने यहाँ आपको बताया है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.